हेलो गाइस, आप सभी का स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। Asian Games 2023 को लेकर बहुत बड़ी अपडेट सामने निकल कर आई है, जो सितंबर में चाइना में खेले जाने वाला है, जिसके लिए 24 प्लेयर्स का नाम शॉर्ट लिस्ट होकर सामने आया है। आखिर में वो कौन-कौन से 24 प्लेयर है जो कैंप के लिए सिलेक्ट हुए हैं और टीम इंडिया का क्या कोचिंग स्टाफ रहने वाला है, उसके बारे में आज बात करेंगे। अब हम तीन पार्ट में बात करेंगे, एक है रेडर्स, दूसरा है डिफेंडर और तीसरा है ऑलराउंडर। तो सबसे पहले हम बात करेंगे रेडर्स की। तो कौन-कौन से रेडर्स सिलेक्ट हुए हैं? टोटल 12 रेडर्स का नाम शॉर्ट लिस्ट होकर सामने आया है, जिसमें पहला नाम है पवन कुमार सहरावत, जो एशियन चैंपियनशिप के लिए भारत की टीम की कप्तानी कर चुके हैं। दूसरे नंबर पर है सबसे बड़ा नाम प्रदीप नरवाल, तीसरे नंबर पर है नवीन कुमार गोयत, चौथे नंबर पर है अर्जुन देसवाल, पांचवें नंबर पर है विकास कंडोला, छः पर है पंकज मोहिते, सात पर आकाश शिंदे, आठ नंबर है असलम इनामदार, नौ पर एच एस राकेश, दस नंबर पर मित्तू शर्मा, ग्यारह पर सचिन तंवर और बारह पर मोहित गोयत। ये बारह रेडर्स टीम इंडिया के लिए शॉर्ट लिस्ट होकर सामने आए हैं। अब हम बात करने वाले हैं डिफेंडर्स की। डिफेंडर्स की बात करें तो नौ डिफेंडर्स सिलेक्ट हुए हैं कैंप के लिए। डिफेंस की बात करें तो चार पार्ट में बात करेंगे, left right cover and left right corner. सबसे पहले बात करते हैं लेफ्ट कवर की। लेफ्ट कवर की बात करें तो दो प्लेयर्स का नाम सामने निकल कर आया है। पहले है प्रवेश भेसवाल और दूसरे है जयदीप दहिया। ये दोनों प्लेयर लेफ्ट कवर खेल सकते हैं। हम बात करते हैं राइट कवर की। तो राइट कवर की बात करें तो पहला नाम आता है सुनील कुमार मलिक का, जो टीम इंडिया के लिए एशियन चैंपियनशिप के कप्तान अनाउंस हुए थे, लेकिन वीज़ा इश्यू के कारण लेट से पहुंचे थे और टीम को पार्टिसिपेट नहीं कर पाए थे। दूसरा नाम है सुरजीत सिंह का, जो एशियन चैंपियनशिप के लिए सिलेक्ट हुए थे और बहुत ही अच्छा प्रदर्शन किया था। तीसरे नंबर पर आते हैं अभिषेक नागराजन, जो पुनेरी पलटन के लिए अच्छा खेल चुके हैं, वो भी इस कैंप में सिलेक्ट हुए। अब हम बात करते हैं लेफ्ट कॉर्नर की। लेफ्ट कॉर्नर की बात करें तो विशाल भारद्वाज। बात करते हैं राइट कॉर्नर की। राइट कॉर्नर की बात करें तो तीन प्लेयर है। पहले है शुभम शिंदे, दूसरे है सौरभ नांदल और तीसरे है नितेश कुमार। यह नाइन डिफेंडर्स सिलेक्ट हुए हैं टीम इंडिया के कैंप के लिए। अब हम बात करने वाले हैं ऑलराउंडर्स की। तो ऑलराउंडर्स की बात करें तो तीन नाम सामने निकल कर आए हैं। पहले है दीपक निवास हुड्डा, जो टीम इंडिया के फॉर्मल कैप्टन रह चुके हैं। दूसरा नाम है नितिन रावल, जो रेड और लेफ्ट कॉर्नर संभाल सकेंगे। और तीसरा नाम है विजय मलिक। यह तीन प्लेयर्स का नाम ऑलराउंडर्स की लिस्ट में सामने निकल कर आए हैं। अब हम बात करते हैं स्टैंड बाय प्लेयर्स की। तो स्टैंड बाय प्लेयर यानी कि यह 24 प्लेयर में से कोई इंजर्ड होता है तो उनकी जगह यह दो प्लेयर में कोई भी इन हो सकता है। पहला नाम है सुरेंद्र नाडा और दूसरा नाम है मंजीत दहिया। यह दो प्लेयर्स सिलेक्ट हुए हैं।
अब हम बात करते हैं कुछ बड़े नामों की जो इस कैंप के लिए सिलेक्ट नहीं हुए, जिसमें पहला नाम है मनिंदर सिंह का, दूसरा नाम है सिद्धार्थ बाहुबली देसाई का, तीसरा नाम है नरिंदर कंडोला, जो तमिल थलाइवास के लिए पिछले सीजन बहुत ही अच्छा प्रदर्शन किया था, लेफ्ट रेडर है। चौथा नाम है राहुल चौधरी का, पांचवा नाम है भरत हुड्डा का, जो लास्ट सीजन में बेंगलुरु बुल्स के लिए बहुत ही उम्दा प्रदर्शन किया था। यह कुछ नाम है जो कैंप के लिए सिलेक्ट नहीं हुए हैं। और अब हम बात करते हैं कोचिंग स्टाफ की, तो कोचिंग स्टाफ एशियन चैंपियनशिप की तरह सेम ही इस बार Asian Games में होगा, यानी कि अशन कुमार सर, संजीव बालियन सर और ई भास्करन सर कोचिंग स्टाफ में नजर आएंगे। Thank you watching the video.